Hello guys, welcome to my YouTube channel Madhu Saini macrame world में। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं ये बहुत ही सुंदर स्वान। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमने बीड्स का इस्तेमाल नहीं किया है, हमने ये खाली मैक्रम से ही बनाया है। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। देखिए इसको आप बची हुई macrame cord से भी बना सकते हैं। जो हमारे पास वेस्ट बच जाती है हम उसी से इसको बना सकते हैं। macrame Swan बनाने के लिए हमने ये वाइट कलर की दो कॉर्ड्स ली हैं डेढ़ मीटर की, इनसे हम स्वान बनाएंगे। एक कॉर्ड लिए हमने स्काई ब्लू कलर की, ये भी डेढ़ मीटर की है। ग्रीन कलर की एक कॉर्ड ली है, ये चार मीटर की है। एक कॉर्ड लेंगे येलो कलर की, ये भी चार मीटर की है। एक कॉर्ड लेंगे पिंक कलर की, ये छः मीटर की है। और लास्ट में एक और हम स्काई ब्लू कलर की कॉर्ड लेंगे, ये आठ मीटर की है। ये कॉर्ड हमने एक्स्ट्रा ली है, इससे हम पाइपिंग से कवर करेंगे। ये सबसे पहले हम जो हमने एक्स्ट्रा कॉर्ड ली थी उसको हमने पिन से अटैच कर लिया है। अब डेढ़ मीटर वाली स्काई ब्लू कलर की कॉर्ड को हमने लिया है और इस तरीके से वाइट कॉर्ड के नीचे रखा है। और अब हमको इसको पाइपिंग बनानी है। वाइट कलर की कॉर्ड में पाइपिंग बनाते हुए इसको अटैच कर लेते हैं। देखिए सेम हमको ऐसे ही बनानी है, जिस तरीके से हम पाइपिंग करते हैं उसी तरीके से हमको ये वाली कॉर्ड को अटैच करना है। देखिए इसको अच्छे से खींचकर टाइट करके अटैच करेंगे हम। देखिए अब हम ग्रीन कलर की कॉर्ड को अटैच करेंगे। इस तरीके से हमने कॉर्ड को डबल कर लिया था और जैसे हम डबल करके कॉर्ड को अटैच करते हैं उसी तरीके से नीचे की साइड को लेकर अटैच करेंगे। अब इसी कॉर्ड से हमें एक एक बार सिंगल पाइपिंग करनी है। ये देखिए खाली हम एक ही बार पाइपिंग करेंगे, दोनों साइड से हमको पाइपिंग करनी है। एक बार हमने इधर से कर लिया, अब दूसरी साइड से करेंगे। सिंगल पाइपिंग ही करनी है। अब येलो कॉर्ड को भी white cord में अटैच कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से। अब हमको इससे भी एक एक बार पाइपिंग करनी है, सिंगल पाइपिंग ही करेंगे। ये दोनों साइड से पाइपिंग कर लेते हैं। इसको भी अब ग्रीन कोट के साथ मिला देंगे। अब पिंक कलर की कोट को भी हम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। ये देखिए हमने कोट को डबल कर लिया है। ये हमने छः मीटर की कोड ली थी, इसको भी हम अटैच कर लेते हैं वाइट कलर की कोड में और सिंगल पाइपिंग बना लेते हैं दोनों साइड से।
देखिए पिंक कलर की कोड की भी हमने पाइपिंग बना ली है। अब देखिए लास्ट में हम स्काई कलर वाली कोड को, जैसे हमने फर्स्ट में स्काई ब्लू कलर वाली कोड को अटैच किया था उसी तरीके से अटैच करेंगे। थोड़ा सा कोड को छोड़ेंगे और पाइपिंग बनाते हुए इसको हमें अटैच करना है। देखिए हमने कोड को खींचकर अटैच कर लिया है। अब हमें इसकी बारह नोट्स लगानी है। एक बार हम वाइट कोड के ऊपर से निकालेंगे, ब्लू कोड को नोट लगाएंगे। देखिए इस तरीके से। अब एक बार हम कोड को वाइट कोड के नीचे से निकालेंगे। इसी तरीके से हमको टोटल ट्वेल्व नोट लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमारी नोट लग जाएगी। इसको हमें कस लेना है। इसी तरीके से हमको टोटल बारह बार नोट लगानी है। देखिए इसी तरीके से सारी नोट्स को लगा लेंगे। देखिए हमारी पूरी बारह गांठें लग गई हैं। देखिए टोटल हमारी बारह नोट्स लग गई हैं। देखिए हम फिर से अब नीचे की साइड से नोट्स लगा कर लाएंगे। हमने फर्स्ट कोड को ऐसे ही छोड़ना है और ग्रीन कोड में हम फिर से पाइपिंग बनाते हुए ऊपर की साइड लेकर आते हैं। इनको ऊपर वाली पाइपिंग से बिल्कुल अटैच करते हुए ही दूसरी पाइपिंग बनानी है। ऊपर तक हम पाइपिंग बना लाएंगे। देखिए अब हम पिंक कलर की कोड से भी इसी तरीके से पाइपिंग बनाएंगे, जैसे हमने ऊपर ब्लू कलर की कोड से बनाई थी। हमने ऊपर ट्वेल्व कोड बनाई थी, नीचे हम टेन कोड्स बनाएंगे। सेम उसी प्रोसेस से बनाएंगे, जैसे एक बार कोड के ऊपर से निकाला था हमने कोड को और एक बार ग्रीन कलर की कोड के नीचे से लेंगे कोड को। सेम ऊपर वाले प्रोसेस से हम टेन कोड्स बना लेते हैं। देखिए हमने टेन नोट्स बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, पिंक कोड को ऐसे ही रहने देंगे और ग्रीन कोड को अंदर की साइड को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फिर से नीचे की साइड जो पिंक कलर की कोड है उससे हम अटैच करेंगे इसको, ग्रीन कलर की कोड को इस तरीके से। देखिए अच्छे से, देखिए इसको इस तरीके से पाइपिंग बनाते हुए इसकी कोड को हम अटैच करेंगे। ये इस तरीके से कोड को कस के पकड़ेंगे और पाइपिंग बनाएंगे। ये देखिए हमने सभी कोड्स की इसी तरीके से पाइपिंग बना ली है। अब हम ऊपर वाली जो स्काई कलर वाली कोड है उसको भी इसी तरीके से घुमाएंगे और बाकी कोड के साथ पाइपिंग करेंगे। ये देखिए फर्स्ट में हम पिंक कॉर्ड के साथ पाइपिंग करते हुए लेकर आएंगे नीचे को सेम, और लास्ट तक हमको पाइपिंग करनी है। ये देखिए हमने ग्रीन कलर के भी दोनों कॉर्ड से इस बार पाइपिंग की है। अब हमको जो लास्ट में कॉर्ड बची है स्काई ब्लू कलर की, उससे भी हम पाइपिंग कर लेते हैं खींचकर। ये देखिए अच्छे से खींचकर इसको पाइपिंग करेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, ये वाइट वाली कॉर्ड को लेंगे और फिर पीछे की तरफ को टर्न करेंगे और सेम जो हमने फर्स्ट में प्रोसेस किया था उसी प्रोसेस से हम इसकी पाइपिंग बनाते हुए लाएंगे और फ्लावर की पत्ती को बनाएंगे। देखिए सेम इसी प्रोसेस से हमको मैट की पत्ती को बनाना है। जैसे हमने ऊपर वाली पत्ती का डिज़ाइन बनाया था सेम उसी प्रोसेस से हमको बाकी की जितनी भी हमारी पत्तियां बनेंगी, बस हमको ये ध्यान रखना है कि हमारा वो एकदम शेप में आना चाहिए राउंड, हमें उतनी ही बनानी है। देखिए हमको लास्ट में फिर से ब्लू कलर की बारह नोट्स बनानी है। सेम उसी प्रोसेस से एक बार को हम कॉर्ड को ऊपर की साइड से निकालेंगे, एक बार हम उसको नीचे की साइड से निकालेंगे वाइट कलर की जो कॉर्ड है उसके। ये देखिए, ये देखिए टोटल बारह नोट्स बन गई हैं। अब हमको फिर से नीचे से अंदर की साइड से पाइपिंग बनाते हुए लेकर आना है। जो हमने अंदर वाली पाइपिंग बनाई थी सेम उसी प्रोसेस से लेकर आएंगे। देखिए हमने पिंक कलर की कॉर्ड में भी टेन नोट्स लगा ली हैं। अब देखिए सेम ऐसे ही हम नोट्स लगा के नीचे की साइड को ले जाएंगे जैसे हमने ऊपर वाली लीफ में किया था। पाइपिंग बनाते हुए हम ले जाते हैं। ये देखिए मैट की दो पत्तियां बनकर कंप्लीट हो गई हैं। इसी तरीके से हमको आगे इसकी सारी पत्तियां बनानी हैं। चलिए बना लेते हैं। देखिए मैट बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। देखिए हमारी टोटल नाइन पत्तियां आई हैं मैट में पूरे। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, एकदम राउंड शेप आया है। ये देखिए मैट को हमने उल्टा कर लिया है। सबसे पहले हम वाइट कॉर्ड के ऊपर पाइपिंग बनाते हैं। पाइपिंग के द्वारा ही इसको हम अटैच करेंगे। ये देखिए कसकर नोट लगा लेंगे।
इसी तरीके से इसी तरीके से हम सेकंड कॉर्ड में भी पाइपिंग लगाएंगे। ये देखिए, एक बार हमने लेफ़्ट साइड में पाइपिंग बनाई थी, दूसरी बार हम राइट साइड में पाइपिंग बनाएंगे। इसी तरीके से सारी कॉर्ड्स में हम नॉट लगाएंगे और लास्ट में उनको बची हुई कॉर्ड्स को कट कर देंगे और लाइटर से चिपका देंगे। ये सारी कॉर्ड्स को कट करके हमने चिपका दिया है और ये मैट बनकर हमारा एकदम रेडी हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर बना है और शेप भी एकदम राउंड आई है इसकी। चलिए अब हम स्वान बनाते हैं। इसके लिए हमने दोनों कॉर्ड्स को बीच से नाप कर इस तरीके से रख लिया है। चारों ओर से हमारी कॉर्ड बराबर है। अब हम फर्स्ट कॉर्ड को सेकंड कॉर्ड के ऊपर रखेंगे। सेकंड कॉर्ड को हम फर्स्ट कॉर्ड के ऊपर से और थर्ड कॉर्ड के ऊपर से रखेंगे। ये देखिए, फिर से थर्ड कॉर्ड को हम सेकंड कॉर्ड के और फोर्थ कॉर्ड के ऊपर से रखेंगे और फोर्थ कॉर्ड को हम ये देखिए थर्ड कॉर्ड के ऊपर से लाएंगे और फर्स्ट कॉर्ड के नीचे से निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और चारों तरफ से कॉर्ड्स को खींचते हुए नोट लगाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से नोट बनेगी। ये देखिए एक नोट हमारी बन गई है, एकदम स्क्वायर नोट आई है ये हमारी चारों तरफ से बिल्कुल बराबर। फिर से हमको उसी प्रोसेस से रिपीट करना है। देखिए फिर से हम फर्स्ट कॉर्ड को सेकंड कॉर्ड के ऊपर लाएंगे, सेकंड कॉर्ड को हम फर्स्ट और थर्ड कॉर्ड के ऊपर से निकालेंगे, थर्ड कॉर्ड को हम सेकंड कॉर्ड के और फोर्थ कॉर्ड के ऊपर से निकालेंगे। ये देखिए, और फोर्थ कॉर्ड को हम थर्ड कॉर्ड के ऊपर से लाएंगे और फर्स्ट कॉर्ड के नीचे से निकालेंगे इस तरीके से, और चारों तरफ से कॉर्ड्स को खींचते हुए नोट लगाएंगे। देखिए चारों तरफ से हम बराबर खींचेंगे कॉर्ड्स को, हमारी कॉर्ड एकदम शेप में आई। देखिए फिर से उसी तरीके से रिपीट करेंगे हम, फर्स्ट कॉर्ड को सेकंड कॉर्ड के ऊपर, सेकंड कॉर्ड को थर्ड कॉर्ड के ऊपर, फर्स्ट कॉर्ड के और थर्ड कॉर्ड के ऊपर रखेंगे, थर्ड कॉर्ड को हम सेकंड कॉर्ड के और फोर्थ कॉर्ड के ऊपर रखेंगे और फोर्थ कॉर्ड को हम थर्ड कॉर्ड के ऊपर और फर्स्ट कॉर्ड के नीचे से निकालेंगे।
और खींचेंगे। चारों तरफ से हमको सारी कॉर्ड्स को खींचना है और खींच कर नोट लगा देंगे। ये देखिए स्वान की नेक का डिज़ाइन बनकर आ रहा है। हमको आगे को भी सेम इसी प्रोसेस से नोट लगाते हुए जाना है। हमको जितनी बड़ी नेक चाहिए वहाँ तक हम नोट लगाएंगे। मैं लगभग चार साढ़े चार इंच तक बनाऊंगी। चलिए बनाते हैं। ये देखिए स्वान का नेक बनकर कंप्लीट हो गया है। मैंने इसको साढ़े चार इंच का रखा है।
अब हम नेक को एक पिन की हेल्प से सरफेस पर अटैच कर लेते हैं और सारी कॉर्ड्स को हम इस तरीके से चारों तरफ को रख ले। हमने ये एक मीटर की छः कॉर्ड काट ली हैं। अब हमको एक कॉर्ड को देखिए इस तरीके से अटैच करना है। थोड़ा सा छोड़ेंगे और पाइपिंग बनाएंगे। ये देखिए इसी तरीके से हमको इसको अटैच करना है। जो कोड हमने अटैच की है अब हमको अगली कोड भी उसी में अटैच करना है। हमने कोड को इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और ये देखिए नीचे की साइड से लेंगे और इस तरीके से कोड में हम अटैच कर देते हैं। टाइट करके हम अटैच कर देंगे और आगे वाली कोड को भी हम नेक से बिल्कुल मिला देंगे चिपकाते हुए। ये देखिए, देखिए हमको सेकंड कोड को भी इस पर पाइपिंग करना है। अच्छे से चिपकाते हुए खींचकर बिल्कुल जंप पाइपिंग करेंगे। देखिए इस तरीके से। देखिए जिस कोड में हम पाइपिंग बनाते हुए लेकर आ रहे थे उसी कोड में हम फिर से एक बार एक और कोड को अटैच करेंगे। ये देखिए नीचे से इस तरीके से निकालेंगे और इसको अटैच कर देंगे। फिर से नेक्स्ट कोड को लेंगे और पाइपिंग करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमको बिल्कुल चिपकाते हुए ही पाइपिंग करनी है। ये जो पाइपिंग वाली कोड है उसमें हम बाकी की तीन कोड जो बची हुई हैं उनको भी हमने अटैच कर लिया है और हमको इसी तरीके से राउंड पाइपिंग करते हुए लेकर आना है। चलिए कर लेते हैं। चलिए फटाफट से पाइपिंग कर लेते हैं। हमको इसके दो राउंड बनाकर लाने हैं पाइपिंग के। ये देखिए और चिपकाते हुए ही बनानी है। चलिए फटाफट से राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए दो राउंड कंप्लीट हो गए हैं। ये देखिए अब हम आगे की फर्स्ट कोड को छोड़ेंगे और बाकी की कोड से पाइपिंग बनाते हुए पीछे की साइड को लेकर जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने दोनों तरफ से दो दो लाइन कंप्लीट करनी है पाइपिंग की। अब हमको इसके पंख बनाने हैं, जिसके लिए हमको हर बार कोड से फर्स्ट कोड को छोड़ना पड़ेगा पाइपिंग बनाने के लिए। देखिए इस बार हमने ये इधर से फर्स्ट कोड को छोड़ा है और बाकी की पाइपिंग बनाते हुए हम पीछे को लेकर जाएंगे।
ये देखिए हमने इधर एक साइड की पाइपिंग कर ली है, दूसरी साइड से भी हमको फर्स्ट कोड को छोड़ना है और पाइपिंग बनाकर लाना है। ये देखिए इस तरीके से पीछे तक हमको कंप्लीट करना है सारी कोड्स के साथ। देखिए हमको हर बार एक कोड को छोड़ना है और बाकी कोड्स को पाइपिंग करते हुए पीछे की साइड ले जाना है। इससे स्वान की पूंछ बनेगी और बहुत अच्छी शेप आएगी। ये देखिए स्वान की पूंछ भी कंप्लीट हो गई है। हमने हर बार एक एक कोड को छोड़ा और बाकी से पाइपिंग बनाई, इसी से हमारी स्वान की पूंछ की शेप आ गई है। चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए स्वान को हम मैट के अंदर अटैच करेंगे। इसके लिए हम आगे की फर्स्ट कोड को जहाँ से हमको स्वान मैट में फिट नज़र आए वहाँ से एक छेद करेंगे और फर्स्ट कोड को अंदर की साइड को डाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से पहले हम स्वान को अच्छे से मैट के ऊपर फिट कर लेते हैं। कोड को अंदर की साइड को हमने कर लिया है। अब इसको कैंची से काट देंगे और लाइटर से इसको कोड को खींचकर हम चिपका लेंगे। ये देखिए लाइटर से पहले हम मेल्ट मेल्ट कर लेते हैं कोड को और चिपका लेते हैं। बाकी कोड को भी हम इसी तरीके से अंदर की साइड करके जहाँ से वो एडजस्ट हो रही हूँ अच्छे से अंदर करेंगे और सभी कोड्स में पहले हम नोट लगा लेंगे, उसके बाद उनको काट कर लाइटर से चिपका लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम नोट लगा लेंगे। सारी कोड्स के साथ हमको ऐसे ही करना है। फिर हम इनको कैंची से काट लेंगे और लाइटर से चिपका लेंगे। सभी कोड को हम ऊपर से हम एक बार स्वान को देख लेंगे कि फिट है या नहीं है। अच्छे से खींचकर बांधेंगे। ये देखिए स्वान बनकर कंप्लीट हो गया है। हमने अंदर की तरफ से सारी कोड्स को लाइटर से चिपका दिया है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल बनाया है। तो देखिए हमारा स्वान बनकर एकदम रेडी है। कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, फिनिशिंग भी कितनी अच्छी आई है। इसे आप अपने घर में सेंटर टेबल पे भी रख सकते हैं। बहुत ही प्यारा पीस लगेगा ये। देखिए बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, चारों तरफ से फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी बनाई वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। Thank you.